Hello, it's SS2, right? Rock your day! स्वागत थे आपका Pika News, Hashtag 2 में Weekly Pokemon News जो आपकी Pokemon Knowledge को 100% अपडेट कर देगी तो बढ़ते हैं हमारे पहले News सेग्मेंट की ओर तो Ash को अपना Final Set Off मिल ला है Pokemon Journeys में जिसके अल्रेडी दो एपिसोड्स हो चुके हैं पर जो तीसरा एपिसोड एयर होने वाला है उसमें Brock जोइन करेगा Ash और Misty को हाँ वो पुराने तीन आइकॉनिक ट्रियो वापस से साथ आ रहे हैं Next News की तरफ बढ़ते हैं तो Pikachu और Eevee के बीस में रेस बहुत जादा वाइरल हो गई हैं तो Ash ते एक एपिसोड में Pokemon के जो उसके फाइनल एपिसोड चल रहे हैं जर्नीज के उसमें उसने एक Latios की help की थी वो Latios Ash के पास आया क्राश हो के water में गिरा था उन्होंने उसको water से निगा रॉकेट ने उसको पकड़ने का ट्राई किया था पर Ash उसके Pokemon न उसकी मदद की और finally जब एपिसोड के end में वो Latios जा रहा था तो वो उड़ते उड़ते गया उसके बाद वो invisible हो गया और फिर वापस से Ash को follow करने लगा तो अभी officially confirm तो नहींगी क्या Latios उसका partner बनेगा पट अगर वो उसको follow कर रहा है तो ऐसा हो सकता है next news Pokemon TCG trading card game में कडाबरा लोट रहा है 20 साल बाद कडाबरा की जो controversy हुई थी famous magician ने जो उन पे allegations लगा थे उसकी वैसे कडाबरा को नहीं लाए गया था TCG में पर फाइनली 20 साल बाद उसको वापस से TCG में entry मिल लई है Pokemon Journeys की एक और न्यूस है तो Pokemon Company ने शेयर की एक image जो की दिखा रही है कि Ash और Lapras वापस से unite कर रहे है इतने सालों बाद लास टाइम हमने Ash को Lapras के साथ देखा था तो वो शायद Orange League का लास एपिसोड था जब Ash सेट आफ कर रहा था Orange Island से अपने घर की तरफ और वापस से Ash को Lapras की पीट पे देखना खाफी अच्छा लग रहा है Next News के बारे में बात करते हैं तो Wolfie Glick जो की काफी फेमस Pokemon YouTuber हैं और जो की 2016 में Pokemon World Champion रह चुके हैं उन्होंने अपना ही Scarlet और Violet का एक tournament host किया था जिसमें उन्होंने 8 content creator जो की Pokemon content बनाते जिनको Pokemon competitive की knowledge नहीं है उनको competitive tournament में डाला और ये बहुत interesting match था पूरा tournament ही काफी interesting था तो बह ली पीचू, अलफा रेड, जेडेन अनिमेशन, वॉइड, बॉक्स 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 इन सबने पार्टिसिपेट किया था और वॉइड जीत गई ये tournament Next News है Pokemon Unite के players के लिए तो Dragaport और सीजन 13 के battle pass अब available हो चुके है Pokemon Unite में Next News के बारे में बात करते है तो Ash के voice actor से पूछा गया था कि क्योंकि अब Ash नहीं रहेगा Pokemon series में तो क्या आपको future दिखता है अपना Pokemon का तो उन्होंने बोला Ash ने कभी give up नहीं किया तो उसको 8 generation लग गए थे Pokemon World Champion बनने में ना उसने give up किया था और ना मैं give up करूंगी Next तो एक Reddit user है जिसने सारे के सारे elephant Pokemon का size comparison किया है पिच्चर आप स्क्रीन पे देख सकते हो Last News के बारे में बात करते है जो Pokemon Scarlet और Violet है वो एकदम profitable थाबित हुए Pokemon Company के लिए सिर्फ तीन दिन में ही उन्होंने 10 million units sell कर लिये थे जो की बहुत होता है और इस हफते के लिए पस उतना ही अगले हफते फिर मुलाकात होगी Pika News Hashtag 3 में तब तक के लिए वीडियो अप अच्छी लगी हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो अगर कोई न्यूज मेरे से छूट गई हो and बाई बाई